ओम चन्ति ये सक्ते हैं कि जो व्यर्थ और निगेटिव से मुप्त रहते हैं उन्हें ही परमात्म एवॉर्ड मिलता है और परमात्म एवॉर्ड है विश्व की बादसाही ये भविश्क का इनाम है और वत्मान का इनाम होगा संपूर्ण सुक, संपूर्ण श्यांती, परमात्म प्रेम, सर्व खजाने आत्मा पूरी तरह त्रप्त और भरपूर हो जाएगी बाबान एक वरदानों से ऐसी आत्माओं को संपन्द कर देंगे तो आईए हम सभी योग अब्यास बढ़ाकर व्यर्थ और निगेटिव से मुक्त हो जाएगी हमें बहुत ध्यान देना है अपने योग के चाट पर कैसा नहीं केवल मेरा बाबा मेरा बाबा कहा और संतुस्थ हो गए हमें बाबा से नाता जोड़ना है वो हमारा खुदा दोस्त है इस इसमर्ती में रहना है वो हमारा साथी है इस इसमर्ती में रहना है साथ साथ पावर्फुल योग के द्वारा अनेक स्प्रित्वल ग्रिल्ट के द्वारा हमें अपने को लाइट रखना है और अपने विकरम विनास भी करने हैं योग से पास्वरुपों के अप्यास से नकेवल विकरम विनास होते हैं बलकि सारे सद्गुन संपुन प्योरिटी निर्भैटा रोयल्टी और अनेक सुन्दर जुधार नाएं हैं को जीवन में आ जाती हैं हम न्यारे और प्यारे रहने लगते हैं बन सबसी जोसे उप्राम होने लगता है सार्व करमिन्रियों के रख पीछे छूतने लगते हैं क्योंकि इस वर ये रख का अनुभव बहुत ज़्यादा होने लगता है तो बहुत ध्यान दें अपने योग के पुर्षार्थ पर अपने दिन्चरिया में कुछ प्लान बनाएं ताकि हम कर्म करते हुए या घरों में रहते हुए भोजन बनाते हुए हम बिन-बिन तरह के सुन्दर अभ्यास कर सकें स्वमान में रहना, ऐसा देजी होना, बाबा से बाते करते रहना ये सब भी योग के अंतर गताता है और इन सर बिन-बिन अभ्यासों के द्वारा अलग-अलग अप्धिया होती हैं पिसाइस रूप से इस स्वमान पर ध्यान देंगे मैं विजईरत हूँ इस वमान के अभ्यास करने से, जो माया को जीतने की हमारे अंदर सक्ती है, वो इमर्ज रहेगी इसके साथ यदि ये भी करेंगे, मैं मास्टर सर्व सक्तिवान हूँ, विजईरतन हूँ, और माया जीत हूँ फिर यदि कोई विकार जीतना है, तो उसके लिए याद करेंगे, काम जीत हूँ, या क्रोध मुक्त हूँ ये संकल्प सवेरे सवेरे करने से, माया को जीतने का बल हमें प्राप्त होता रहेगा लेकिन विखैस बल हमें मिलेगा, जब हम सर्व सक्तिवान की शक्तियों को प्राप्त करेंगे और ये सक्तियों की प्राप्ती परमधाम में जाकर या नीचे बाबा की किरने प्राप्त करके की जा सकती है इसका अभ्यास सारा दिन बढ़ाना है कोई यह नहीं कहे कि हमारे पास तो time नहीं है time management करना होता है अगर आप सारा दिन काम करते हैं computer के साथ तो विच विच में एक दो मिनट अपने कारी एको रोग कर अच्छे अभ्यास किये जा सकते हैं एक दिन के लिए आप एक अभ्यास अपनी भुद्धी में लेकर चलो कि आज मुझे ये अभ्यास करना है या विन विन करम में अलग-अलग अभ्यास करने हैं तो ऐसी कोई बात नहीं, कि सारा दिन अच्छे से अच्छा योग का ब्यास ना हो सके, तो योगी बनेंगे, बाबा की निरंतर मदद मिलेगी, उसकी छतर छाया के सुन्दर अनुहव होंगे, और लगेगा, बाबा इस माइ रेस्पोंसिविल, वो हमारी जिम्मेदारी समहल र फील करेंगे, बाबा हमारे पास आजाता है, उसकी उबरस्तिती फील करेंगे, इसको आदत बनाएंगे, और फिर पावर्फुल योग अभ्यास करेंगे, कि मैं आत्मा परमधाम में सर्वशक्तिवान के साथ हूं, उसको विज्वलाइज करेंगे, हम दोनों साथ हैं, में समाती जा रही हैं, ये अभ्यास बार बार करने से हम बहुत सक्ति सालिप बन जाएंगे, और स्वयम को बहुत लाइप सूज करेंगे, तो आईए आज योग के सुन्दर अनुभव करें, और योग की सक्ति स्वयम में भरकर विश्व को दान करें, ओं स्यंदी